News18 India.
गठबंधन पर बड़ी खबर यह है कि अलायंस हो सकता है, दो सीटें congress पार्टी को दे सकती है टीएमसी, लेकिन बंगाल से एक और बड़ी खबर है, bjp प्रदेश अध्यक्ष को गिरफ्तार कर लिया गया है, बंगाल के अंदर हिरासत में ले लिया गया है, सुकांत मजूमदार को अरेस्ट कर लिया गया है। संदेशखाली में दे रहे थे धरना, उसमें गिरफ्तार किया गया है। संदेशखाली के अंदर बहुत बड़ा इंसिडेंट हुआ है, वहां पर औरतों के साथ जो घटनाक्रम हुआ है और टीएमसी के नेता इन्वॉल्व है, जिस तरह की लगातार खबरें आ रही हैं संदेशखाली में। हालांकि इलाके में धारा 144 थी। मेरे साथ शहजाद पूनावाला है रिएक्ट करने के लिए। आपके प्रदेश अध्यक्ष को अरेस्ट कर लिया गया है, पहला रिएक्शन आपका शहजाद पूनावाला क्या होगा?
देखिए, संदेशखाली का संदेश यही है ना कि शाहजहां को वोट बैंक के नाम पर गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, परंतु हिंदू महिलाओं का बलात्कार करने वाले के लिए अगर कोई आवाज उठाता है, पत्रकार हो या हमारे प्रदेश के अध्यक्ष हो, उनको सबको गिरफ्तार किया जाएगा। और यही दिखाता है टीएमसी का मतलब तृणमूल congress ने तालिबानी मानसिकता कल्चर है। और इसमें 10 सेकंड और टिप्पणी जोड़ना चाहता हूं। देखिए ना, ये अभी उन्होंने कहा ना साजन जी ने कि 95% मुस्लिम वोट का चक्कर है, ये इसी के कारण देखिए संदेशखाली में हिंदुओं के ऊपर हो रहे अत्याचार पर ये लोग नहीं बोलेंगे। जिस प्रकार से अब उन्होंने कहा 95% मुस्लिम वोट है, तो ये बड़ी कैप कौन पहन सकता है? कॉम्पिटिटिव अपीजमेंट पॉलिटिक्स कौन कर सकता है ज्यादा? राहुल जी कहते हैं जय श्री राम नहीं बोलना है, बोलते हैं कि राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगे, तो छोटे वाले जो उत्तर प्रदेश में है वो बोलते हैं कि हम राम भक्तों पर गोलियां चलाएंगे, हम भी नहीं जाएंगे राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा में। तो इसीलिए ये स्पर्धा कैप की है, कौन बड़ी कैप पहनेगा, मतलब कॉम्पिटिटिव अपीजमेंट पॉलिटिक्स करेगा।
ओके ओके, मैं मैं सीधा रुख करता हूं, मेरे साथ तौसीफ है। तौसीफ, संदेशखाली पर धरना देने पे विपक्षी नेताओं को अरेस्ट किया गया और bjp प्रदेश अध्यक्ष को भी अरेस्ट कर लिया गया। बड़ी बात इस समय, बड़ी बात इस समय यह है कि अरेस्ट करने के बाद अब आप जो वहां का आरोपी है शाहजहां शेख, उसको गिरफ्तार आप नहीं कर पा रहे हो। कोर्ट कह रहा है सीबीआई लगा दो, ईडी लगा दो, पूरा प्रशासन लगा दो, लेकिन ये व्यक्ति अंदर होना चाहिए, वो सामने आना चाहिए। और कोर्ट में उनका वकील कह रहा है कि अगर आप गारंटी दो इनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, प्रोटेक्शन मिलेगी तो मैं ले आऊंगा। उनका वकील कह रहा है शाहजहां शेख का, मतलब सरकार अरेस्ट नहीं कर पा रही और वो बंगाल में ही है।
देखिए अमीश जी, जहाँ तक शेख शाहजहां का मामला है, एफआईआर जो है वो ईडी का है और ईडी भी ढूंढ रही है, ईडी भी नहीं गिरफ्तार कर पा रही है और वो एब्सकॉन्डिंग है। इसके स्टेटमेंट पुलिस ने दिया है कि शेख शाहजहां एब्सकॉन्डिंग है। दूसरी तरफ आपके bjp चीफ का जहाँ तक बात है, सुकांत मजूमदार का बात है, तो कुछ दिन पहले ही वो सुप्रीम कोर्ट चले गए थे और सुप्रीम कोर्ट ने उनको फटकार लगाई थी अपने ड्रामाबाजी बंद करने के लिए। वो सुप्रीम कोर्ट में चले गए, अपना ब्रीच ऑफ प्रिविलेज का लेकर के उन्होंने मामला फाइल कर दिया, बोला कि हमें मारा पीटा गया है, हम मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, हम ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है और हमारे साथ ऐसा किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने वहाँ उन्हें फटकार लगाई थी क्योंकि उन्हें पुलिस के बॉनेट पे, पुलिस की जीप की बॉनेट में जंप करते हुए।
नहीं, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट ने उनको फटकार लगाई होगी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने